Hello guys, आप लोगों का स्वागत है Ash Vs Multiverse God के एपिसोड पार्ट टू में। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई टाइम बर्बाद किए हुए। लेकिन गाइस उससे पहले यार अगर आप लोगों ने एपिसोड पार्ट वन नहीं देखा तो आप लोग जाके देख लीजिए, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन गाइस उससे पहले यार अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब और गाइस वीडियो को लाइक कर दो यार। आज का लाइक किया मैं यार फाइव हंड्रेड लाइक, तो यार फाइव हंड्रेड लाइक करवा दो यार, अपनी पावर दिखाओ और फाइव हंड्रेड लाइक करवा दो। देखते हैं यार फाइव हंड्रेड लाइक कौन करवाता है। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं, let's begin. Ash versus Multiverse God के एपिसोड पार्ट वन में दिखाया जा रहा था कि ऐश और टाइजन बात कर रहे थे। ऐश ने पूछा, टाइजन क्या तुम्हें पता है यहाँ का सबसे पावरफुल Pokemon ट्रेनर कौन सा है? और फिर वहाँ टाइजन बोलता है कि यहाँ का सबसे पावरफुल Pokemon ट्रेनर ओमनीवर्स का मास्टर है, जिसको आज तक कोई नहीं हरा पाया है और मुझे लगता नहीं कि तुम उसको हरा लोगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पावरफुल Pokemon ट्रेनर रह चुका है। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, मैंने बहुत सारे लोगों को हराया है और मैं पूरा मेहनत करूँगा ओमनीवर्स मास्टर को भी हराने के लिए। जैसे कि मैंने लियोन को हराया, उसके बाद मैं Pokemon वर्ल्ड चैंपियन बन गया और फिर उसके बाद मैंने मल्टीवर्स मास्टर को हराया, उसके बाद मैं मल्टीवर्स मास्टर बन गया। वैसे ही मैं ओमनीवर्स मास्टर को भी हरा के मल्टीवर्स का गॉड बन जाऊँगा। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलते हैं, हाँ ये बात तो मुझे तुम्हारी अच्छी लगी कि तुमने इतना मेहनत करके सबको हराया और आज तुम यहाँ हो। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, हाँ मैंने बहुत सारी मेहनत की है, मैंने बहुत सारे बैटल लड़े हैं और फिर उसके बाद आज मैं यहाँ मल्टीवर्स मास्टर बना हूँ और अब मेरा सपना है कि मैं ओमनीवर्स मास्टर जल्द बन जाऊँ। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलता है, हाँ ऐश केचम, मैं ओमनीवर्स मास्टर बनने में तुम्हारी पूरी मदद करूँगा, जी जान लगा के तुमको हर एक चीज़ बताऊंगा कि यहाँ बैटल में क्या होता है, क्योंकि मैं भी यहाँ बैटल दस साल से ज़्यादा देखते आ रहा हूँ और मुझे पता है कि यहाँ किसके पास कौन सा Pokemon है और कौन से Pokemon इन लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। मैं ये सारी इन्फॉर्मेशन तुमको दूंगा और तुम उसके हिसाब से अपने Pokemon चॉइस कर सकते हो और बैटल जीत सकते हो। लेकिन इस बार का नियम क्या है ये मुझे नहीं पता है। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, टाइजन हम तो भूल गए, हमको तो शाम को जाना है मल्टीवर्स के ग्राउंड में। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलता है, हाँ हमको मल्टीवर्स के ग्राउंड में जाना है। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश और टाइजन दोनों जन चल पड़ते हैं मल्टीवर्स के ग्राउंड में। और फिर उसके बाद वहाँ दोनों जन मल्टीवर्स के ग्राउंड में पहुँच जाते हैं। फिर वहाँ स्टेडियम में अनाउंसमेंट होता है कि जैसे कि मैं आप सबको बता दूँ, ये जो बैटल होने वाली है यहाँ सारे दुनिया से अलग अलग मास्टर आए हैं और सबका सपना है कि मैं ओमनीवर्स मास्टर बन के जाऊँ। और यहाँ कम से कम पचास से भी ज़्यादा ट्रेनर आ चुके हैं, जिनमें से बस कोई दस ट्रेनर चुने जाएंगे। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, टाइजन क्या यहाँ बस दस ट्रेनर चुने जाते हैं? और फिर वहाँ टाइजन बोलता है, हाँ ऐश केचम, यहाँ का रूल ही ऐसा है। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, अच्छा चलो देखते हैं मेरा नाम आता है या नहीं आता है, मैं दूसरे साल के लिए रीअप्लाई कर दूंगा अगर नहीं आया तो। और फिर वहाँ स्टेडियम अनाउंसमेंट होता है कि अब बात कर ली जाए अपने पोकेमॉन्स के बारे में, तो मैं आप सबको बता दूं यहाँ नॉर्मल Pokemon एलो नहीं है, यहाँ बस god type Pokemon, legendary Pokemon और मैथिकल Pokemon बस यूज़ कर सकते हैं। और हमारे तरफ से आपको एक भी Pokemon नहीं दिए जाएंगे, आप बस अपने स्टार्टर Pokemon चॉइस कर सकते हो और आपको खुद के Pokemon पकड़ने पड़ेंगे जो कि आपको बाहर की दुनिया में मिल जाएंगे। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है, क्या मतलब मुझको लेजेंडरी Pokemon कैच करने पड़ेंगे अब? और फिर वहाँ टाइजन बोलता है, हाँ ऐश केचम, यहाँ का नियम लगता है चेंज हो गया है।
और फिर वहाँ स्टेडियम में अनाउंसमेंट होता है कि जो सबसे पहले थ्री स्ट्रॉन्गेस्ट Pokemon कैच करके यहाँ रजिस्टर करेगा वही टॉप टेन ट्रेनर में चुना जाएगा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है तब तो मुझे जल्दी से कोई भी three strongest legendary Pokemon catch करने पड़ेंगे और यहाँ रजिस्टर करना पड़ेगा, नहीं तो मेरा नाम नहीं आएगा। ये मौका है, मैं जल्दी से कर लेता हूँ। और फिर उसके बाद और फिर वहाँ स्टेडियम अनाउंसमेंट होता है कि आप लोग जल्दी से जाओ Pokemon कैच करो और आपका रजिस्टर होगा एक दिन बाद। और फिर उसके बाद हाँ ऐश बोलता है टाइसन चलो हम लोग Pokemon कैच करने जाते हैं जल्दी, नहीं तो और कोई भी कैच कर लेगा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश और टाइसन दोनों जन निकल पड़ते हैं स्टेडियम से Pokemon कैच करने के लिए। और फिर वहाँ ऐश पूछता है टाइसन मैं कौन सा Pokemon कैच करूँ। और फिर उसके बाद वहाँ टाइसन उसको बताने वाला था, तब से हाँ बादल में एक रोशनी प्रकट होती है जिसमें से एक Pokemon निकलता है जिसका नाम रहता है रायकोजा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है क्यों ना रायकोजा को ही कैच कर लिया जाए पहले। और फिर उसके बाद वहाँ टाइसन बोलता है हाँ यहाँ का रायकोजा बहुत ज़्यादा पावरफुल है तुम्हारे Pokemon के दुनिया के रायकोजा से। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है चलो मेटू बाहर निकलो। और फिर उसके बाद वहाँ मेटू बाहर निकलती है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है मेटू चलो अभी उसके ऊपर एक बार शैडो बॉल का यूज़ करो। और फिर वहाँ म्यूटू शैडो बॉल का यूज़ करती है जो कि जाकर लग जाता है रायकोजा को और रायकोजा को डैमेज पहुँचा देता है। और वहाँ रायकोजा गुस्सा हो जाता है और रायकोजा अपना सबसे पावरफुल मूव ड्रैगन ब्रेथ का यूज़ करता है, जिसके बाद जो कि जाकर लग जाता है ऐश और म्यूटू को, दोनों को डैमेज पहुँचा देता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है सॉरी रायकोजा, मैं तुम्हारे ऊपर हमला तो नहीं करना चाहता था, लेकिन मुझे तुम्हें कैच करना है Pokemon बैटल करने के लिए। और फिर वहाँ रायकोजा ऑटोमेटिक बोलता है हाँ चलो मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा बैटल के लिए। और फिर और फिर ऐश अपना मास्टर बॉल फेंकता है रायकोजा के तरफ और फिर मास्टर बॉल जाके लग जाता है रायकोजा को और रायकोजा को वहाँ कैच कर लेता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है चलो हमारा पहला Pokemon तो कैच हो गया, अब हमको दो Pokemon और कैच करने हैं। और फिर वहाँ ऐश निकल पड़ता है Pokemon कैच करने के लिए आगे की जर्नी पे। और फिर वहाँ ऐश जाता है, तभी उसको वहाँ एक लुगिया दिखाई देता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है चलो रायकोजा बाहर निकलो, रायकोजा चलो अभी उसके ऊपर एक बार ड्रैगन ब्रेथ का यूज़ करो। और फिर वहाँ रायकोजा ड्रैगन ब्रेथ का यूज़ करता है, जिसके बाद लुगिया को जाकर लग जाता है और लुगिया को डैमेज पहुँचा देता है। और तभी ऐश अपना मास्टर बॉल फेंकता है लुगिया के तरफ और वो जाकर लग जाता है लुगिया को और लुगिया को कैच कर लेता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है ये हुई ना बात, यहाँ तो जगह जगह पे लेजेंडरी Pokemon मिल रहे हैं और वहाँ तो एक लेजेंडरी Pokemon देख लो, समझ लो भगवान देख लिया। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश के दो Pokemon चॉइस हो जाते हैं और उसका म्यूटू जो रहता है वो तीसरा Pokemon होता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है अब मुझको एक लेजेंडरी Pokemon और चाहिए, क्यों ना इस बार मैं मिथिकल Pokemon कैच कर लूँ। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलता है अच्छा चलो हम लोग एक चलते भूतिया जगह, वहाँ तुमको एक डार्क आई मिल सकता है शायद। और फिर वहाँ ऐश और टाइजन दोनों जन चल पड़ते हैं गोस्ट हाउस की तरफ। और फिर वहाँ गोस्ट हाउस की तरफ दोनों जन पहुँच जाते हैं। और फिर वहाँ ऐश बोलता है डार्क आई तुम मुझको नहीं हरा सकते। और फिर वहाँ डार्क आई बाहर निकलता है और डार्क आई गुस्से में रहता है और ऐश के ऊपर एक बार डार्क बॉल का यूज़ कर देता है, जो कि जाकर लग जाता है ऐश को और ऐश को डैमेज पहुंचा देता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है अच्छा ये हुई बात, तो चलो जाओ रायकोजा और रायकोजा चलो अभी उसके ऊपर एक बार हाइपर बीम का यूज़ करो। और फिर वहाँ रायकोजा हाइपर बीम का यूज़ करता है जो कि जाकर लग जाता है डार्क राई को और डार्क राई एक ही अटैक में डैमेज हो जाता है। और फिर वहाँ ऐश अपना मास्टर बॉल फेंकता है डार्क राई की तरफ और फिर वहाँ मास्टर बॉल जाकर लग जाता है डार्क राई को और डार्क राई को वो कैच कर लेता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है यहाँ तो इजीली Pokemon कैच हो गए, अब चलो हम लोग रजिस्टर कर लेते हैं जल्दी। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलता है हाँ चलो रजिस्टर कर लेते हैं। और फिर वहाँ ऐश और टाइजन दोनों जन चल पड़ते हैं मल्टीवर्स के ग्राउंड की तरफ और दोनों मल्टीवर्स के ग्राउंड की तरफ जाते हैं। और वहाँ तभी स्टेडियम अनाउंसमेंट होता है कि एक प्लेयर और बचा हुआ है, जो भी आकर जल्दी रजिस्टर कर देगा वो टॉप टेन रैंकिंग में आ जाएगा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश दौड़ कर जाता है स्टेडियम की तरफ और बोलता है ये लो मैंने तीन Pokemon कैच कर लिए, मुझे रजिस्टर कर दो टॉप टेन में। और फिर वहाँ ऐश की रैंकिंग हो जाती है टॉप टेन में। और फिर वहाँ ऐश बोलता है अब आएगा मज़ा बैटल करने में और अब मैं धीरे धीरे सबको हराऊंगा और ओमनीवर्स मास्टर का सपना भी जल्द पूरा करूंगा और फिर उसके बाद मैं मल्टीवर्स गॉड बन जाऊंगा। और फिर वहाँ ऐश बोलता है चलो चलो टाइसन अब चलते हैं अपने घर की तरफ। और फिर वहाँ स्टेडियम अनाउंसमेंट होता है कि जिस जो भी ट्रेनर्स चॉइस हो चुके हैं वो कल अपने Pokemon दिखाएंगे कि उन्होंने कौन कौन से Pokemon कैच किए हुए हैं। और फिर वहाँ ऐश और टाइजन दोनों जन चल पड़ते हैं अपने होम की तरफ। और फिर वहाँ ऐश और टाइजन दोनों जन अपने होम पहुँच जाते हैं। और फिर वहाँ ऐश बोलता है टाइजन आज का तो मज़ा ही आ गया, अपने हमने तीन Pokemon पकड़ लिए। और फिर वहाँ टाइजन बोलता है ऐश कैचम तुम अपने Pokemon बचा कर रखो क्योंकि यहाँ बहुत सारे चोर घूमते हैं जो सोचते हैं कि तुम Pokemon बैटल में पार्टिसिपेट ना ले लो। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है क्या ऐसा भी होता है क्या यहाँ Pokemon की चोरी। और फिर वहाँ फिर वहाँ टाइजन बोलता है हाँ ऐश कैचम यहाँ ऐसा भी होता है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है अच्छा तब तो मुझे अपने Pokemon बचा कर रखने पड़ेंगे जब तक वहाँ रजिस्टर नहीं हो जाते। और फिर वहाँ टाइजन बोलता है हाँ ऐश कैचम। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन जाता है अपने कुकिंग रूम में और वहाँ खाना बनाने लगता है। और फिर वहाँ टाइजन खाना बना लेता है। और फिर वहाँ ऐश और टाइजन और पिकाचू तीनों जन खाना खाने के लिए बैठ जाते हैं। और फिर तीनों जन मज़े से खाना खाते रहते हैं। और फिर उसके बाद वहाँ तीनों जन खाना खा लेते हैं। और फिर वहाँ थोड़ी देर बाद रात होती है और फिर वहाँ तीनों जन सो जाते हैं। और फिर वहाँ ऐश उठता है और सोचने लगता है कि क्या मैं ओमनीवर्स मास्टर को हरा लूँगा, क्या मेरा ओमनीवर्स गॉड का सपना पूरा होगा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है चलो कोई नहीं टेंशन है, मैं अगर कोई ज़रूरत पड़ेगी तो मैं स्वयं आर्सियस को बुलाऊंगा और वो मेरे बैटल में मदद करेगा। और फिर वहाँ ऐश सो जाता है। और फिर वहाँ ऐश के सपने में आर्सियस आता है और ऐश को बोलता है ऐश कैचम अगर तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ेगी बैटल में तो मैं तुम्हारा मदद करने ज़रूर आऊँगा। और फिर वहाँ ऐश बुड़बड़ाता है कि हाँ आप आ जाना है। और फिर उसके बाद वहाँ सुबह होती है और ऐश उठ जाता है और ऐश बोलता है चलो दोस्तों उठो, हमको जाना है ना मल्टीवर्स ग्राउंड की तरफ। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन उठ जाता है और पिकाचू भी उठ जाता है।
और फिर वहाँ टाइजन बोलता है अरे ऐश मैं तुम्हें कितनी बार बताऊँ, यहाँ मल्टीवर्स बैटल ग्राउंड में तभी जाते हैं जब शाम होती है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है अरे सॉरी सॉरी मैं तो भूल गया था। और फिर वहाँ टाइजन बोलता है ऐश केचम मैं तुम्हें दो बार बता चुका हूँ यार, ऐसा भूलने का नहीं। और फिर वहाँ ऐश बोलता है हाँ इस बार की बार मैं नहीं भूलूंगा। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश बोलता है टाइजन अभी तो हम लोग क्या करें, हमारे तो Pokemon भी चॉइस हो चुके हैं। और फिर वहाँ टाइजन बोलता है क्यों ना तुम अपने Pokemon को ट्रेनिंग दो। और फिर वहाँ ऐश बोलता है हाँ ये तो मेरे दिमाग में आया ही नहीं, thank you यार टाइजन, तुम्हारे पास तो बहुत दिमाग है। और फिर वहाँ ऐश बोलता है मेरे सारे Pokemon बाहर निकलो और एक दूसरे से बैटल करो। और फिर उसके बाद वहाँ ऐश के सारे Pokemon बाहर निकलते हैं और एक दूसरे से बैटल करते हैं और अपने आप को और भी ज़्यादा पावरफुल बना लेते हैं। और फिर वहाँ ऐश की Pokemon बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाते हैं। और फिर उसके बाद वहाँ टाइजन बोलता है वाह ऐश केचम तुम्हारे पास तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिमाग है, तुमने अपने ही Pokemon को एक दूसरे से लड़वाया जिससे वो और भी ज़्यादा पावरफुल बन जाए। और फिर वहाँ ऐश बोलता है हाँ मैं भी यही मल्टीवर्स बैटल में मैंने भी यही किया था जिससे आज मैं मल्टीवर्स मास्टर बन चुका हूँ पूरे Pokemon की दुनिया का। और फिर वहाँ टाइजन बोलता है अच्छा ऐसी बात है, तो गाइस आज के लिए बस इतना यार, बैटल कंटिन्यू रहेगी अगले एपिसोड में, आप लोग अगला एपिसोड जरूर देखना क्योंकि बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। और गाइस अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो यार सब्सक्राइब कर दो यार, हमको थर्टी के सब्सक्राइबर जल्द कंप्लीट करने हैं। गाइस वीडियो को लाइक भी कर दो। तो चलिए गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। तो गाइस पार्ट वन देख लेना।